अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो वीडियो है, यहाँ पे हम फोर पेयर्स देखने वाले हैं। दो यहाँ पे आप TUMBLER पेयर्स देखेंगे, दो यहाँ पे रोलर पेयर्स देखेंगे जो अवेलेबल है Sale के लिए। तो जो भी भाई लेने में इंटरेस्टेड है, भाई का नंबर ऊपर टाइटल में दे दिया गया है, डायरेक्टली कॉल या व्हाट्सएप पे आप बात कर सकते हैं। Delivery के बारे में बात करें तो ऑलमोस्ट ऑल ओवर India पर Delivery पॉसिबल हो जाएगी। तो अगर कोई भाई HYDERABAD के बाहर से और Kabootar मंगवाना चाहते हैं, आप डेफिनेटली भाई से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये जैसे देख सकते हैं आपके सामने फर्स्ट वाला पेयर आया हुआ है। ये पेयर भाई टम्बलर्स में आया हुआ है आपके सामने, और टम्बलर्स के ऊपर मैंने एक थोड़ा सा डिटेल वीडियो बनाया है जिसका अभी पार्ट वन पोस्ट किया गया है। इंशाल्लाह और भी उसके अंदर पार्ट्स आएंगे। तो अगर आपने वो नहीं देखा तो आप वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने इनके डिफरेंट कलर्स और इनके केज के स्टाइल्स और इनके Breeding Setup के ऊपर बात की है। तो इंशाल्लाह आप जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं। सेकंड वाला पेयर आ गया आपके सामने। ये रोलर Kabootar में आए हुए हैं भाई, ठीक है, जो हवा में टम्बल करते हैं और हवा में रोल करते हैं। ये दो डिफरेंट चीज़ें होती हैं जिसके ऊपर एक और वीडियो बनाया था TUMBLER एंड ROLLER का डिफरेंस के ऊपर, वो नहीं देखा तो अगर आप वो देखेंगे तो आपको बहुत अच्छी क्लैरिटी आ जाएगी। तो ये भाई बहुत अच्छे, बहुत खूबसूरत अडल्ट पेयर्स हैं यहाँ पे ब्रीड के लिए। तो अभी फ़िलहाल जैसे मैंने आपको बताया Breeding सीज़न चालू हो चुका है। काफ़ी सारे लोगों के घर पे भाई पहली और दूसरी क्लच भी निकल गई है। तो अगर आप देर ना करना चाहते हैं तो डेफ़िनेटली कुछ इस तरीके के पेयर्स लीजिए जो लगे हुए हैं और जल्द से जल्द आपके पास ब्रीड करेंगे, ताकि इंशाल्लाह आपके पास उड़ाने वाले सीज़न तक काफ़ी ज़्यादा अच्छे वाले जो पट्टे हैं वो रेडी हो सकते हैं, ठीक है। तो सेकंड वाला पेयर हो गया। थर्ड वाला पेयर आ गया आपके सामने। ये फिर से भाई TUMBLER वाले जो Kabootar हैं उन्हीं लाइंस में से ये Kabootar आए हुए हैं। तो अगर कोई भाई लेना चाहते हैं इन कबूतरों को तो भी आप कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंट कलर्स होते हैं, शेड्स होते हैं। आप जैसे देख सकते हैं इस फीमेल को, इसकी जो पट्टी आई होती है काली वाली जो मेल की देख रहे हैं आप, फीमेल की ब्लैक प्लस ब्राउन में है, ठीक है। तो जब इनके आगे बच्चे निकलते हैं तो वो पूरी लाल भी निकलते हैं बच्चे इनकी कभी, ठीक है, पूरे कभी ब्लैक में लाल आ जाते हैं। तो बहुत सारे डिफरेंट कलर्स जो है वेरिएशंस यहाँ पे पॉसिबल हो सकते हैं इन लाइंस में, क्योंकि ये लाइन Breeding इनमें होती है प्योर लाइंस के साथ ही। तो इनमें कलर्स जो अपनी मर्ज़ी में जैसे Kabootar के पीछे कलर लगे हुए हैं वैसे भाई ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट कलर्स इनमें निकल कर आते हैं। तो भाई ये था हमारा वीडियो का थर्ड वाला पेयर। बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले पेयर की तरफ। तो ये भाई यहाँ पे लास्ट एंड फाइनल हमारा जो पेयर है आज का वो आप देख रहे हैं, रोलर्स में आए हुए हैं। सामने वाली इसके अंदर फीमेल है, पीछे वाला इसके अंदर मेल है। तो अगर कोई भाई इस वाले पेयर को लेने में इंटरेस्टेड हैं तो भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्टली कॉल या व्हाट्सएप पे आप उनसे बात कर सकते हैं। और अगर Delivery पॉसिबल होती है तो आउट ऑफ HYDERABAD आप जहाँ से भी है वहाँ तक पहुँचा भी देंगे, ठीक है। तो इतना ही था सिर्फ इस वीडियो के लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप चैनल पे न्यू है तो लाजमी सब्सक्राइब चैनल को कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके से आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीडियोस लेकर आते हैं इन्फॉर्मेटिव, साथ ही साथ Sale के वीडियोस। और कोशिश ये है कि कुछ ही दिनों में आपको घर का सारा Breeding Setup भी बताया जाए, थोड़ा सा साफ़ सफाई इंशाल्लाह कोशिश करके आपको जल्द से जल्द वो वीडियो बताया जाएगा।